नमस्कार दोस्तू, मैं हूँ प्रतीक, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर लाग तीन हजार के आसपास रोड एक्सिडेंट्स हुए हैं जिसमें एक लाग पचपन हजार लोगों की जान गई है मतलब करीब 426 लोग डेली या हर एक घंटे में 18 लोगों की जान गई है इसके लावा इंजर्ड हुने वालों का नमबर 37,000 है इसी के साथ साथ अगर उन स्टेट्स के विवात करें जहां सबसे ज़्यादा देथ हुए हैं तो लिस्ट में पहले नमबर पर उत्तर प्रदेश है दूसरे पर तमिलनाडू है तीसरे पर महराज़्टर है चौते पर मध्ध प्रदेश है पांचोए पर करनाड़का है और छठे पर राजस्थान है ये वो टॉप छे स्टेट्स हैं जहां एक्सिडेंट्स में सबसे ज़्यादा लोगों ने अपनी जान गवाई है अब इन एक्सिडेंट्स का कोई एक रीजन नहीं है बहुत से रीजन्स हैं जिसके वज़े से ये होता है लेकिन जो सबसे ज़्यादा परसेंट कवर करता है या सबसे ज़्यादा जिस वज़े से अक्सिडेंट्स होते है वो है ओवर स्पीडिंग और रैस ड्राइविंग इसके अलावा दूसरे नमबर पर आता है रॉंग सैड ड्राइविंग जो इंडिया में बहुत ही कॉमन है मतलब इतना कॉमन है कि ये चीज छोड़े से छोड़े रूरल एरियाज में और बड़े से बड़े शेहरों में भी देखने को मिल जाता है और ये गलतियां मादमी तो करता ही है साथ में कभी कभी रूल्स को बनाने वाले या उसके रखवाले भी ये गलतियां कर देते हैं जो आपको इस वीडियो में भी दिख जाएगा सर! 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 अभी सर आप जिस तर से आप उधर से आ रहे थे तो वो रॉंग साइड है कि राइट साइड है इधर से आप निकले थे हम रांग साट आए रांग साइड आए ना एक दिन बज गया थे एक्सेरें रोले से तो भाइस आप जो है इसे नहीं हम घुलत आए अब जो कर लिया कर यह गाड़ियां कभी बहुत तेज जाती हैं अब तो अब तर ने मुझे हम तो उधर से आए उस तरफ से आए लेकिन इधर से कभी-भी गाड़िया जाती है तो उससे दिक्कत हो जकता है यहां पर हम लोगों ने एक पुलिसमेन को रोका जो कुछ दूर रॉंग साइड में चल कर अपनी लेन में आये हैं इसके पहले भी उसी जगह एक और लोग रॉंग साइड में आते मिले थे वो भी शायद पुलिसमेन ही थे हाला कि उस समय हम उन्हें रोक नहीं पाए लेकिन आस सर को हमने रोक कर पूछी लिया कि क्या आप जिधर से आये हैं वहां से आना चाहिए और जैसा कि आपने वीडियो में देखा ही होगा इन्हों ने तुरंत ही अपनी गलती मान ली और बहुत ही अच्छे से बिहेव कर रहे थे और इन्हों ने बोला कि ज़्यादा थर्बो टर्ड लेकर ही आते हैं कभी कभी ऐसा हो जाता है हाला कि कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए थोड़ा बहुत दो-चार मिनट समय बचाने के चक्कर में ये गलती मत करें क्योंकि इस से आप के साथ साथ सामने वालों को भी नुकसान पहुंच सकता है इसलिए हमेशा सही तरह से सेफ ड्राइविंग करें